पुलाव बनाने का बिधी, आज बन रही है वेश पुलाव, शो आज वेश पुलाव में बनने के लिए क्या किया चाहिए उसके हम दिटेल्स दिखा रही है, यह होगा आपका कटा हुआ बींच, यह बड़ा सा एक कटा हुआ गाजर, यह आपका होगया काजू, यह एक हमने अलो लिया है यह थोड़ा शोब प्याज है एक ग्रीन शिले और यहां पर थोड़ा सा लश्चून यह मसाला है गट मसाला और यह ग्रीन पीस मतर यह दो तमेटो लिया हुआ हूँ और यह सोब दन्या काम अभी इसर्ब कर लिया है उसमें थोड़ा विजदे बूल लाह थोड़ा नहीं तो लिख गरम हो रहे हैं अभी गालेंगी उसमें उसमें हम रुफटा मुचाला लिया हैं तो यह दानेंगी तो लिख नवाबम तो लिख पतार हो अपर हम ऺमेज बडले एक बड़ प्या हो पात्त डाव हो एक लो प्याँ लोग बड़ एक लग एक लो बड़क का लो एक लाव अबी हम दाल जे गार्लीक, कताओवा लोशून, इस बाचा के अलिक कर लेगे, किती हम अलिक फच्छा, कताओ में नहीं में की राचे हमाचा जबदोर, इसमय को लोगा है, क्या आधा हम आधा हमाचे हमार, कार ये भाचा, क्या एक राचा काय कर लेगे, कुरान नमों का लंगे अका स्वार मुषा नमों कर जिए नहां जांगे ताह नहां ताह भाद बेगा अटर विस्करेंगे अचासे यह बात हम डाल दे कहतावा गजर तो भी अचासे अचासे मिश्करेंगे देलेंगे यह कहतावा प्रोपीस आलों इसको अचावा सी लास्ट मेलब गेन मोतर इसको अचासे अचासे मिक्स कर लेंगे अच्छा से तकी सब मिच्छे से यह बन रहा है वेजितेबल तुरा जादा रहा है इसलिए में वेजितेबल थुरा जादा रहा है पकालेंगे उसके बार हम डालेंगे शावल हमने इसको भीगो के रखे है अचा से दोके भीगो के रखे है तक कि राइस बनने में वो शाल लंबा बने इसको भीगो के रखे अभी यह डालने वाला हम राइस आपका यह राई से यह ज्यादा ने पांस मिने फेले भीको के राखना सही है ताकि बखने में थुरा अच्छा होता है और राईस थुरा सुन्दर होता है लंबा होता है बनने के बाद आपके बंपेल परा पर्चा है अभी हम तपर डाल लेंगे राईस नम अभी तपर राईस दर रहा है तो चावल है चावल पराईस दर रहा है तो चावल है पका दिया है राईस बना दिया इसमें डाल दिया कि इसको अच्छे से मेक्स कर लेंगे कि अच्छा है और पकने का इसाब से थोड़ा सा पानी डाल देंगे कि अच्छा से अच्छा से अच्छा लेंगे ताकि निशे ना बेच जाए मसाला नहीं तो निशे जलने का साम से रहते हैं उसको अच्छा से घुल मिल के मिक्स कर देते हैं अब हम इसको लेट डाल के बन कर देंगे पकने तक से पहले हम जो शोप करके रखा है दन्या पत्ता वो भी डाल देंगे यह शोप हुआ हो दन्या पत्ता डाल दिया हूं अभी इसको लेट डाल के बन कर देंगे पकने तक अभी पुला पक रहा है अभी दू शिति बजाएंगे जो दू शिति के बार इसको बन कर देंगे अभी पुलाव रेदी हो गया अभी देख सकते कितना सुन्दर से पुलाव बन गया ये हो गया आपका वेजिताबल पलाव noiseso let's do it guys you can also enjoy and make it fast easily and short time नेखिए गरम गरम अभी उसका भाप निकल रहा है गरम गरम पलाव सार्फ कीजिए और खाकिए एंजोई कीजिए कि एक टो मोटेल जैसे बन गया आप भी घर में आराम से बना के वेजिटेबूल पलाव का एंजाई कर सकते हैं ओके थेंक यू बाई बाई